तो गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने परिवार के साथ सुरक्षित होंगे। दोस्तों मैं आपका दोस्त Shashikant Dwivedi और आज आपके लिए लेके आया हूं बहुत ही लाजवाब प्रोजेक्ट, बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट। काफ़ी समय से बहुत सारे दोस्त मेरे कॉल्स कर रहे थे, फ़ोन्स आ रहे थे उनके कि सर कोई अच्छा प्रोजेक्ट दिखाइए, 20-22 लाख रुपए के बजट में दिखाइए और vasai east में दिखाइए। तो दोस्तों आज का प्रोजेक्ट मैं लेके आया हूँ, काफ़ी बढ़िया प्रोजेक्ट है और ये स्टेशन से मात्र एक किलोमीटर के दूरी के आसपास ही प्रोजेक्ट रहेगा ये। अभी आपने देख ही लिया होगा मॉडल। तो ये आ चुके हैं हम जो है दोस्तों suraksha smart city. जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं काम वगैरह चल रहा है यहाँ का, काफ़ी बड़े लेवल पे काम चल रहा है और काफ़ी तेज़ी से ये फ्लैट्स यहाँ पे बन रहे हैं इसका काम। दोस्तों जैसे कि मैं आपको बता दूं, इसका पोजीशन जो इन्होंने बताया मुझे 2023 में जो है इसका पोजीशन मिलेगा। और ये फ्लैट वही लोग खरीद सकते हैं जिनकी आमदनी जो है साल का 3 लाख से कम है या 6 लाख से कम है। दो क्राइटेरिया है इसमें घर लेने के लिए। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये इनका ऑफिस है, काफ़ी बड़ा ऑफिस बना रखा है। और ये देखिए मॉडल देखिए ये बना हुआ। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं है दोस्त, नहीं किया है दोस्तों, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और एक चीज़ मैं और आपसे कहना चाहूँगा कि दोस्तों ये पूरा वीडियो अगर आप देखेंगे, पूरे वीडियो हमारे साथ बने रहेंगे तो आपको सारी जानकारी मिलती रहेगी, कितने के हैं, कैसे हैं, क्या, क्या इनका प्राइस रहेगा, कितना आपको डाउन पेमेंट देना रहेगा और कैसे ये आप इन्हें बुक कर सकते हैं। मैं सारी जानकारी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ ब्लॉग में और देखते रहिए। तो दोस्तों देख सकते हैं आप कितनी अच्छी रोड है ये। एक रोड जो है सीधे आई हुई है लिंक रोड जो सीधे naigaon vasai निकल गई है, और एक रोड जो है वहाँ पे स्टेशन की तरफ चली गई है। आपको दिख रहा होगा ये मॉडल, कार पार्किंग वगैरह यहाँ पे सब फ्री आपको दी जाएगी। और एमिनिटीज़ की बात करें अगर इस प्रोजेक्ट की तो बहुत सारी एमिनिटीज़ यहाँ पे रहेंगी। आपको दिख रहा होगा ये लोकेशंस वगैरह, सड़कें वगैरह कितनी शानदार सड़कें बनाई गई हैं। दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को जल्दी से और घंटा ज़रूर बजाइए, सॉरी घंटी ज़रूर बजाइए, ताकि जैसे मैं आप कोई अच्छी वीडियो अपलोड करूं आप लोगों को उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप ऐसे ही अच्छी अच्छी प्रॉपर्टी के ब्लॉग्स देखते रहें, अपने सपनों का घर ले सकें। तो दोस्तों आ चुके हैं हम, देख सकते हैं आप लोग ये दोस्तों 12 एकड़ में बना हुआ ये फेज 1 है, ये प्रथम निवास suraksha smart city का। इसमें 8 बिल्डिंग रहेंगी दोस्तों और ये 23 मंजिल के टावर रहेंगे। इसके अंदर दोस्तों बहुत सारी सुविधाएं दी गई हैं। अभी मैं आगे आपको सारी चीज़ें बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। तो आप देख सकते हैं ये देखिए कितना शानदार गेट बनाया हुआ है। और हर बिल्डिंग्स में जो है तीन विंग्स रहेंगे, ए बी सी। ये देखिए काफ़ी खूबसूरत बनाया गया है और ये देखिए कितना शानदार लग रहा है ये, बहुत ही प्यारा। दोस्तों मैं एक चीज़ आप लोगों से बता दूं कि आ, मैंने भी इस इस मतलब प्रोजेक्ट में अपना घर बुक किया हुआ है, अपना फ्लैट बुक किया हुआ है। लॉटरी वगैरह भी मेरा निकल चुका है और आ, मेरा काम जो है प्रोसेस में है अभी। तो आप लोगों को मैं बता दूं कि आप लोगों के लिए भी ये बहुत ही अच्छा फ्लैट है और ये उन लोगों के लिए बनाया गया है गवर्नमेंट ने, जैसे कि पीएम आवास योजना के तहत, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत ये प्रोजेक्ट है। आपको दिख रहा होगा हर फ्लैट के हर बिल्डिंग के बाहर जो है काफ़ी स्पेस दिया हुआ है और आपको दिख रहा होगा जैसे कि बैडमिंटन खेलने के लिए यहाँ पे दिया गया है। कार पार्किंग की सुविधा यहाँ पे फ्री मिलेगी, ओपन जिम जिम जो है फ्री मिलेगा, पार्क वगैरह भी सब चीज़ें यहाँ पे उसकी सुविधाएं रहेंगी। आप बैडमिंटन वगैरह अगर बच्चों को खेलना है वगैरह है तो वहाँ पे सारी सुविधाएं रहेंगी। तो दोस्तों आज आ जाइए, पहले हम आपको दिखा देते हैं इसका एक सैम्पल फ्लैट जो है, पहले देख लेते हैं कैसा है ये। इसके बाद में फिर हम और बातें भी करते रहेंगे और आपको चीज़ें बताते रहेंगे इसके बारे में। तो ये दोस्तों रहा हमारा सैम्पल फ्लैट। ये हमारा ड्राइंग रूम है, जिसे हम इंटर करते हैं, ड्राइंग रूम रहेगा। दोस्तों इसकी बात करें इसकी अगर हम कारपेट एरिया की तो 283 इसका कारपेट एरिया है। और अगर इसकी बिल्डअप एरिया की बात करें तो 370 इसका बिल्डअप एरिया है। और काफ़ी अच्छे तरीके से इन्होंने जो है काम किया है, इसमें बनाया है सैम्पल फ्लैट। आपको बालकनी वगैरह भी दिख रही होगी। स्पेस की अगर हम बात करें तो कहीं भी आपको ऐसा फील नहीं होगा कि इतना कम जगह में ये घर बनाया गया है। और ये देख सकते हैं आप लोग। दोस्तों इसकी बात करें अगर इसमें हम सुविधाओं की तो काफ़ी सुविधाएं यहाँ पे लेस रहेंगी। आप देख सकते हैं ये पाइप जो दिख रही है, कभी अगर घर में आग वगैरह लग जाए, कभी कुछ प्रॉब्लम हो जाए तो फायर एग्जिट के लिए जो है यहाँ पे उसकी सुविधा दी जाएगी। आपको गैस पाइपलाइन यहाँ पे दिया जाएगा, आपको यहाँ पे बाटला भराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पे आपको पानी वगैरह की सारी सुविधाएं दी जाएंगी। आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम्स नहीं आएगी यहाँ पे, ये अगर घर आप बुक करते हैं। और दो साल का समय मात्र इनको बनने में लगेगा, क्योंकि इनकी जो बनाने की जो घर टेक्नोलॉजी है वो अलग टाइप की टेक्नोलॉजी रहेगी। यहाँ पे कॉलम बने बनाए कॉलम आएंगे, केवल वही बिठाए जाएंगे और बहुत तेज़ी से काम इसका जो है चल रहा है।
अगर आप लोग आते हैं बुक करने के लिए तो आप लोग भी देख सकते हैं। हमारा जो है वसई स्टेशन पे पिकअप एंड ड्रॉप भी रहता है। अगर कभी आप आइए और जैसे मेरा नंबर चल रहा होगा स्क्रीन पे, तो आप लोग मुझे कॉल कीजिए। स्टेशन से मेरा पिकअप ड्रॉप रहता है, आप लोगों को वहाँ से पिकअप करके सारी जानकारी, सारी डिटेल्स आपको बताई जाएगी, आपको अच्छे से गाइड किया जाएगा मेरे और मेरे टीम के द्वारा। जो है आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी। जितना मुझसे हो सका हो सका है मैं आपको इस वीडियो में जानकारी देने की कोशिश करूँ करूँगा। अगर फिर भी आपको लगता है कि आपको कुछ जानकारी नहीं मिल पाई है, कोई चीज़ छूट गई है, तो आप लोग मुझे कॉल कीजिए। और मैं तो ये कहूँगा कि आप यहाँ पे एक बार घर ख़रीदें या ना ख़रीदें, बट इसको एक बार देखने ज़रूर आएँ, क्योंकि जब तक आप सामने से नहीं देखेंगे आपको आ, कहीं ना कहीं आपको जो है लगेगा कि एक बार देख लिया होता तो अच्छा होता, क्योंकि दो साल का टाइम जाते हुए समय नहीं लगेगा और इसके बाद में बात आपको पछताना ही पड़ेगा। दोस्तों इसके हम कॉमन लैट्रिन बाथरूम को देख सकते हैं, कितना अच्छा और कितना बड़ा बनाया गया है कॉमन लैट्रिन बाथरूम। देख सकते हैं डब्ल्यू सी वगैरह काफ़ी बढ़िया काम किया गया है इसमें। दोस्तों ये इस फ्लैट में जो चीज़ें अभी आपको दिख रही हैं ये चीज़ें आपको मिलेंगी जब इसका पोजीशन मिलेगा। और इसको लेने के लिए दोस्तों इसमें जो है लॉटरी सिस्टम रहता है, पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये आपको पहले भरना पड़ता है लॉटरी के लिए। ये देखिए, ये बालकनी आ गई किचन में। दोस्तों किचन में भी काफ़ी जगह है, ये देख सकते हैं आप। टाइल्स वगैरह देखिए कितना अच्छा काम किया गया है। ऊपर टाँकी वगैरह पानी की जो है लगा सकते हैं। ये देखिए फ़ैन वगैरह भी लगा हुआ है, काफ़ी अच्छी तरीके से बनाया गया है। फ्रिज का यहाँ पे जगह वगैरह रखने का भी काफ़ी स्पेस है। अभी हम आपको दिखाएंगे इसमें जो फर्निश्ड फ्लैट है वो भी दिखाएंगे आपको। तो जैसे कि दोस्तों मैं बता रहा था कि इसमें पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये भर के आप इसका लॉटरी फॉर्म भर सकते हैं। इसके बाद में अगर लॉटरी आपकी एक हफ्ते से लेकर के और बीस दिन के अंदर लॉटरी निकलती है, इसके बाद में इस फ्लैट को लेने के लिए आपके हैंड कम से कम दो से ढाई लाख रुपए आपके पास होने चाहिए, आप तभी ये फ्लैट ले सकते हैं, इसको बुक कर सकते हैं। ये देखिए, और इसमें दोस्तों जैसे कि मैंने बताया तीन लाख से अगर कम की आमदनी है तो इसमें डायरेक्ट सब्सिडी आपको मिलेगी। इस फ्लैट की जो टोटल कॉस्ट रहेगी वो बाईस लाख छियानबे हज़ार रुपये रहती है और इसमें डायरेक्ट सब्सिडी आपको मिलती है तो ढाई लाख रुपए कट जाता है और बीस लाख छियालीस हज़ार रुपये आपको केवल इस फ्लैट की कीमत अदा करनी पड़ती है। दोस्तों हम आ चुके हैं फर्निश्ड फ्लैट में। आप लोग देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया फर्निश्ड किया गया है ये फ्लैट, सजाया गया है, मतलब इसको देख सकते हैं आप लोग। तो आपको ये इसलिए बता रहे हैं कि आपको स्पेस इसमें छोटा ना लगे। आप इसको जब ख़रीदेंगे, जब इसको पोजीशन आपको मिलेगा तो उस समय आप इसमें थोड़ा पैसा खर्च करके इंटीरियर इसका ऐसा बना सकते हैं।
इस तरह से इसको कर सकते हैं, सजा सकते हैं अपने घर को। यहाँ पे आपको किसी भी चीज़ की कहीं भी ज़रा से भी कमी फील नहीं होगी, स्पेस को लेकर के या किसी भी चीज़ को लेकर आपको कहीं भी आ, कमी फील नहीं आएगी। आपको दिख रहा होगा ये कितना खूबसूरत, देखिए लाइटों का ये लगाया हुआ है। डाइनिंग टेबल भी छोटा सा यहाँ पे लगा दिया गया है, देख सकते हैं आप लोग। ये देखिए सोफ़ा भी लगाया गया है यहाँ पे, आप सोफ़ा कम बेड भी डाल सकते हैं। और ये देखिए बालकनी भी यहाँ पे रहेगी, तो वेंटिलेशन का भी कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। एक छोटा सा शानदार टेबल लगाया गया है यहाँ पे। ये देखिए आप यहाँ पे डाइनिंग टेबल भी, मतलब छोटे सी जगह को कैसे यूज करते हैं ये सारा चीज़ इन्होंने बताया है इस फ्लैट में। बेडरूम भी काफ़ी अच्छा बेडरूम बनाया हुआ है, आपको दिख रहा है, देख देख लीजिए आप लोग कि बेड डालने के बाद में भी आजू बाजू में कितनी सारी जगह जो है यहाँ पे बच रही है, आपको दिख रहा होगा। और बहुत खूबसूरत तरीके से इसको सजाया है इन्होंने। आप भी इसको इसी तरह से सजा सकते हैं, अपने फैमिली की फ़ोटो वगैरह यहाँ पे लगा सकते हैं वॉल पे। देखिए ये जहाँ पे कर, पर्दे पड़े हुए हैं, इधर भी बालकनी रहेगी छोटी सी, और टेलीविज़न वगैरह भी लगा दिया गया है। और बाहर का नज़ारा भी काफ़ी खूबसूरत है। जब आप ये देखिए यहाँ पे जो है अलमारी वगैरह भी बनाई गई है। तो आपको किसी भी चीज़ की, जैसे मैं बार बार बोल रहा हूँ, यहाँ पे कमी फील नहीं आई होगी। और काफ़ी अच्छे घर हैं दोस्तों, आप इन्हें ले सकते हैं। प्रधानमंत्री जी का जो सपना है कि हर आदमी को घर देना, पहले की जैसे कि इसमें ऐसा नहीं है कि आपके माँ मदर के नाम पे लीजिए या किसी के नाम पे भी, अगर आप अपने इंडिविजुअल लेना चाहते हैं और आपकी शादी वगैरह नहीं हुई है तो आप खुद भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। डायरेक्ट सब्सिडी इसमें मिलती है आपको। और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो मैं लेके आता रहता हूँ। बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो ये देखिए दोस्तों इसका कॉमन लैट्रिन बाथरूम, ये देखिए काफ़ी बढ़िया तरीके से बनाया हुआ है। और अभी मैं इसका किचन भी आपको दिखाऊंगा, काफ़ी अच्छा किचन रहेगा अभी। और इसके आसपास भी क्या क्या चीज़ें रहेंगी सब चीज़ें मैं बताऊंगा आपको। बने रहिए हमारे साथ ब्लॉग पे पूरा, और पूरा वीडियो ज़रूर देखिए दोस्तों, क्योंकि आधी अधूरी जानकारी आपको कहीं ना कहीं निराश करेगी। ये देखिए हम आ चुके हैं किचन में, और किचन को भी कितनी अच्छी तरीके से देखिए बनाया गया है। अभी चिमनी लगी नहीं थी, ये काम जो है चालू था, चिमनी लगाई जा रही थी ऊपर।
तो ये देखिए किचन को भी कितनी अच्छी तरीके से सजाया है यहाँ पे। ये देखिए यहाँ पे हमने एक छोटा फ्रिज यहाँ पे रखा हुआ है, ऊपर ओवन रखने का जगह बना दिया गया है। यहाँ पे आप बड़ा फ्रिज भी रख सकते हैं अपने हिसाब से, आप जो है अपनी ज़रूरत के अनुसार यहाँ पे फिट कर सक करा सकते हैं। और बाहर का नज़ारा देखिए कितना खूबसूरत। ये देखिए बालकनी भी काफ़ी बड़ी है, यहाँ पे आप जो है वॉशिंग मशीन वगैरह भी रख सकते हैं बाहर, काफ़ी जगह रहेगी वहाँ पे, कोई कमी आपको यहाँ पे नज़र नहीं आएगी जगह को लेकर के। तो दोस्तों कैसे लगे आपको ये फ़्लैट? और ये देखिए पास में डी मार्ट वगैरह, यहाँ पे पाँच मिनट की दूरी पे ही डी मार्ट वगैरह रहेगा और सारी चीज़ें ज़रूरत की सब मिलेंगी आपको। तो थैंक्स दोस्तों, मिलते हैं नए ब्लॉग में।